उन्होंने 1857 में भारत के प्रथम स्वतंतरता संगराम में भाग लिया था。 आरंभ में वे East India Company की सेना में सैनिक थे, लेकिन बाद में स्वतंतरता सेनानियों के साथ मिल गये. उन्होंने साथी सिपाहियों को ब्रिटिश अधिकारियों की अवग्या करने और विदेशी शासन के विरुध स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रेरित किया कमपनी की सेना के साथ मुटभेड में भीकू को पकड़ लिया गया उन पर ब्रिटिश शासन से बगावत करने और फौज की नौकरी छोड़ने के आरोप लगाए गया आज इवन कठोर सश्रम कारावास की सजा देकर उन्हें निर्वासित कर दिया गया दो जून 1858 को अंडमान वीप में कारावास में ही उनका निधन हो गया आज हम स्वतंत्रता सेना नी सिध्धु को भी याद कर रही हैं वे हर्याना के बलवारी के निवासी थे आरंभ में सिध्धु एस्ट इंडिया कंपनी की सेना में नौकरी करते थे लेकिन बाद में नौकरी छोड़ कर 1857 में भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्रा में शामिल हुए ब्रिटिश अधिकारियों ने उन्हें पकड़ लिया और सेना की नौकरी छोड़ने और ब्रिटिश शासन से बगावत करने के आरोप लगाए सिध्धु को मृत्यु की सजा सुनाई गई और 2 जून 1858 को उन्हें फासी दे दी गई